हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है तो उसमें हमारी क कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। एक सयोजन दवा है जिसका उपयोग गेस्ट्रोसुफेगल रिफलक्स रोग, एसिड रिफलक्स और पैप्टिक अलसर रोग के इलाज के लिए अमलता के लक्षणों जैसे की नाराज की पेट दर्द या जलन से राहत देने के लिए किया जाता है। यह एसिड को भी बैसर करता है और पैट की परेशानी को कम करने के लिए गैस के आसान मार्क को बढ़ावा देता है। एर राबिट कैपसूल एसार को डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार खुराक और अवधी में भूजन के साथ या बिना भूजन के लिया जात यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और खराब हो सकती है। अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभाव के बारे में चिंतित हैं तो सीधे अपने चिकितसक से संपर्क करें। यह दवा चक्कर आना और नींद का कारण हो सकती है। इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती हैं तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यक्ता हो। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे आपकी नींद खराब हो सकती है। जीवन शेली में बदलाव जैसे ठंडा दूद पीना और गर्म चाय, कॉफी, मसालेदार भोजन या चौकले से परहेज करना आपको बहतर परिनाम प्राप्त करने में मदद कर सकता है। यदि आप लीव की बीमारी से पीडित हैं, तो इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को सूचित करना महत्वपूर्ण है। आपको अपने डॉक्टर को भी बताना चाहिए कि क्या आप गर भवती हैं, गर भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ब धन्यवाद।